हाय ऑल, कितना मज़ा आता है ना जब किचन में हम कुछ बना रहे हैं, उसी वक्त कुछ ऐसा इंग्रेडिएंट जो ख़त्म हो गया है और हम हाथों हाथ हार्वेस्ट कर सकते हैं तो कितना फ़न होता है ना। बिल्कुल उसी वजह से मैंने छत पे तो खैर आपने देखा ही है बहुत बार वीडियोस में, बट घर का जो फ्रंट है मेरा उसमें मैंने काफ़ी थोड़ा सा kitchen गार्डन जैसा या थोड़ी थोड़ी कुछ ज़रूरत वाली चीज़ें हैं वो ग्रो करने की कोशिश की है। राइट साइड में ये वाला पोर्शन आता है, फिर ये घर का गेट आता है और घर का जो लेफ़्ट साइड वाला पोर्शन है उसमें एक क्यारी बनी हुई है, सीमेंटेड क्यारी है। इसके अंदर मैंने लगाए हैं थोड़े से टमाटर के प्लांट, जिसका वीडियो मैंने ऑलरेडी शेयर किया है अपने चैनल पे। जब ये सैपलिंग्स थे तब भी, जब ये fruiting पे आए थे तब भी, और अब ये फ्रूट जो है पक जाएंगे धीरे धीरे तो दूर से विजिबल होंगे, इसलिए मैंने इसको नेट दे के एक थोड़ा सा घेरा सा दिया है। अभी ग्रीन है इसलिए दूर से दिखते नहीं हैं, बट जैसे जैसे पकेंगे तो ये ऑब्वियस होते जाएंगे, इसलिए मैंने इसको थोड़ा सेफ साइड पे रखा है। इसी के अंदर एक और एक एरिया का प्लांट लगा है, तो एक क्यारी में जैसे मल्टीपल चीज़ें ग्रो हो रही हैं। उसके बाद आता है ये राइट साइड वाला सेक्शन। ये सेक्शन वैसे थोड़ा सा लंबा है, लेकिन फिर भी थोड़ा थोड़ा करके मैं डिटेल में आपको प्लांट्स दिखाती हूँ। फर्स्ट में है ये सीमेंटेड पॉट, जिसके अंदर मैंने थोड़े से धनिए के सीड डाले हैं, क्योंकि धनिया सबसे मेन इंग्रेडिएंट होता है मेरा किचन का। उसी के अंदर एक पपाया का प्लांट है जिसकी थोड़ी सी ट्रिमिंग ट्रेनिंग चल रही है, देखते हैं आगे जाकर क्या रिजल्ट आता है। उसी के जस्ट पीछे वाली क्यारी में एक कस्टर्ड एप्पल का प्लांट और उसके ऑपोजिट साइड में जो क्यारी है इसके अंदर तीन जो है वो मिनी टगोर के प्लांट है, जो छोटे छोटे फ्लावर्स होते हैं, इनमें बहुत सुंदर लगते हैं। विंटर्स में थोड़ी डोरमेंसी में रहते हैं, अभी स्टार्ट होते हैं फ्लावरिंग। इन्हीं के नीचे जो है थोड़ी थोड़ी स्पेसेस जो है उसको मैं यूज़ करने की कोशिश करती हूँ। उसमें मैंने धनिया के सीड डाले हैं, थोड़े से मैंने ग्रीन अनियन इसमें ग्रो करने की कोशिश की है। वैसे इतना स्पेस नहीं होता है, फिर भी ट्राई करना चाहिए। इधर दो जो है ये अमरूद के प्लांट है और अमरूद के प्लांट को मैंने शॉर्ट रखा है, बुशी नहीं रखा है। मैं इनकी ट्रिमिंग बहुत रेगुलर करती हूँ। मैं fruiting प्लांट्स को घर के बाहर को क्यों शॉर्ट रखती हूँ मैं वीडियो के एंड में बताऊँगी, तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। सारे fruiting प्लांट्स घर के सामने आप जो देखेंगे ना वो छोटे छोटे हैं, ज़्यादा मैंने बड़े होने नहीं दिया है उनको। ये है कांजू का प्लांट, कैज्यू नट जिसको बोलते हैं। अभी ये फ्लावरिंग स्टार्ट हुई है इनमें। पहले ये मेरे पॉट्स में थे, ये जितने भी प्लांट मैं दिखा रही हूँ fruiting वाले, ये सब मेरे गमलों में थे, बट ज़्यादा प्लांट हो गए थे, जिस वजह से मैंने इनको धीरे धीरे करके क्यारी में शिफ्ट किया है। एक छोटे से प्लांट पॉट में नास्ट्रेशियम लगाया है, ये आज जस्ट फर्स्ट फ्लावर हुआ है, कुछ दिन में ये काफ़ी बुशी होगा। उसके बाद जैसे मिर्च होती है, बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है मिर्च की हमें किचन में, तो मैंने काफ़ी सारे मिर्च के प्लांट लगाए हैं, क्योंकि हम लोग अचार भी बनाते हैं, छौंकते भी हैं, ऐसे कच्चा भी खाते हैं। तो मेरे इस क्यारी में आपको काफ़ी सारे मिर्च के अलग अलग वैरायटी के प्लांट मिलेंगे। उसके बाद कढ़ी पत्ते का प्लांट, कोई भी तड़का लगाओ, कोई भी छौंक लगाओ तो कड़ी पत्ता बहुत इंपॉर्टेंट होता है। टेरेस थर्ड फ्लोर पे है, भाग भाग के लाना पॉसिबल नहीं होता, इसलिए मैंने घर के फ्रंट में कड़ी पत्ता इसलिए ज़रूर लगाया है। कड़ी पत्ते के ही जस्ट बगल में एक पम्पकिन का प्लांट है और उसके बगल में है ये मूलियों की जो सीड मैंने यहाँ डाल दिए थे। सामने के सारे हमने पत्ते मूलियाँ सब हार्वेस्ट कर ली, पीछे में कुछ कुछ हमने छोड़ दिया है सीड के लिए। तो ये सेक्शन में आप आगे जैसे जैसे जाएंगे हर जगह आपको कुछ ना कुछ दिखते रहेगा। ये मैंगो का प्लांट है, इसको भी मैं ट्रिम करके छोटा करती हूँ। मुझे बहुत ज़्यादा ऐसा नहीं है कि बड़ा प्लांट हो और बहुत ज़्यादा fruiting हो, वैसा नहीं है। मुझे थोड़े से वेल मेंटेन प्लांट अच्छे लगते हैं। अभी ये फ्लावरिंग पे स्टार्ट हुआ। वैसे तो क्यारियों में नीचे ज़मीन नहीं है, सब में बस सीमेंटेड है और सब में मिट्टी भरी गई है, इसीलिए सारे प्लांट्स जो है रूट बाउंड होते हैं, बड़े बड़े प्लांट्स हैं, जिस वजह से साइड की जो स्पेसेस है उसमें बहुत अच्छे से चीज़ें ग्रो नहीं होती है, बट मैं कोशिश करती हूँ ग्रो करने की। ये एक कंटेनर है, इसमें आप मल्टीपल gardening देख सकते हैं। इसमें मैंने ग्रीन अनियन भी ग्रो किया है, इसी में मैंने धनिया भी ग्रो किया है, इसी में मैंने मैक्सिकन मिंट भी ग्रो करी है, इसी में मैंने एक ब्लीडिंग हार्ट का प्लांट भी ग्रो किया है। तो इस तरह से मैं मिक्स एंड मैच करती रहती हूँ। जो चीज़ें अच्छी ग्रो होती हैं होती हैं, थोड़े सीड्स एक्स्ट्रा मैं डालती हूँ कि कुछ ख़राब होते हैं, कुछ रह जाते हैं, तो जिस वजह से मैं हमेशा कुछ ना कुछ ट्राई करती रहती हूँ। कहीं पर भी कुछ भी जहाँ स्पेस मुझे दिखता है मैं वहीं पर ही ग्रो करने की कोशिश करती हूँ। इसके अंदर मैंने <clears throat> एक शॉर्ट्स में भी शेयर किया था कि मूली का जो हेड है उसको कट करके मैंने ग्रो किया है। तो इन दोनों जो टगोर वाले प्लांट है उन दोनों के बीच में मैंने एक एक डाला था और दोनों ही बहुत अच्छे ग्रो किए और फ्लावरिंग पे आ गया है। इसमें जो सोगरी होती है वो खाने के लिए मैंने इनकी मूलियों का जो हेड है उसको ग्रो किया है। उसी के जस्ट फिर से ऑपोजिट साइड है, एक पीछे की आ रही है, एक आगे की आ रही है। तो मैं आपको आगे पीछे का एक एक कर कर दिखा रही हूँ। उसके के सामने एक नादी है जिसमें गाय को हम खाना देते हैं, तो वो टूट गई थी, थोड़ी क्रैक हो गई थी, तो जिसमें मैंने थोड़ा सा पीछे की तरफ है वो क्रैक, तो उसमें मैंने पिटूनिया ग्रो किया है, क्योंकि ये किश्ती जैसी नौका जैसी ये पॉट है, तो इसमें बहुत सुंदर पिटूनिया ग्रो हुआ है। सिर्फ दो पिटूनिया मैंने इसमें लगाया है और ये पूरा पॉट जो है इतना ब्यूटीफुली कवर हुआ है, दिखने में बहुत सुंदर लगता है। फिर इसके पीछे वही कैरी कंटिन्यू करते हैं और इसमें फिर से आप जितने देखेंगे मूलियों के प्लांट है, क्योंकि मैंने काफ़ी सारे सीड्स यहाँ डाले थे, कुछ हमने हार्वेस्ट किए, कुछ रह गए सीड्स के लिए। उसके बाद फिर से ये मिर्च का सैपलिंग मैंने यहाँ शिफ्ट किया, अभी तो थोड़ा बड़ा हो गया है प्लांट। उसी के बगल में फिर से कढ़ी पत्ता की कटिंग लगाई है, क्योंकि कढ़ी पत्ता अगर हम एक ही प्लांट से बार बार हार्वेस्ट करते हैं तो प्लांट जो है वो धीरे धीरे बिल्कुल खाली होने लगता है, इसलिए मैंने एक और कढ़ी पत्ता का प्लांट इधर ग्रो किया है। तो इसी तरह से ये वाला जो सेक्शन है ये ऑलमोस्ट कंप्लीट है। ये लास्ट क्यारी है यहाँ की, इसमें ये कामिनी का प्लांट है। बहुत सुंदर बहुत सुंदर फ्लावर होते हैं, इसकी खुशबू इतनी शानदार होती है, अगर एक फ्लावर भी खिलता है तो पूरी जगह महक जाती है। इसका ये सीड होता है बिल्कुल जैसे करी पत्ता का सीड होता है, और इसको अगर हम ऐसे ही दबा देंगे मिट्टी में तो यहाँ से बहुत सुंदर जो है इसका प्लांट निकल आएगा।
बहुत अच्छी फ्रेगरेंस होती है इस प्लांट की। उसके बाद ये वाला सेक्शन ख़त्म होकर ये जो लास्ट क्यारी है, ये हमारा जो काउडंग की कॉम्पोस्ट मैं बनाती हूँ, ये उसकी क्यारी है। यहाँ का जो कॉम्पोस्ट है वो ऑलमोस्ट रेडी है। इसके बाद जो सेक्शन आएगा वो रोड का सेक्शन है। यहाँ से हमारे घर का सेक्शन ख़त्म होता है। यहाँ से जो आप पूरा आगे तक देख पा रहे हैं, ये सेक्शन यहाँ जाके एंड हो जाता है। जो पीछे वाला सेक्शन है उसमें बहुत ज़्यादा काम करना पॉसिबल नहीं होता है, क्योंकि मैं सिंगल हैंडेडली काम करती हूँ। तो छत का फ्रंट, घर का इंटीरियर काफ़ी सारा gardening वर्क होता है, फिर हाउस होल्ड वर्क भी होता है। इसलिए यहाँ पर मैंने थोड़ा कटिंग के लिए जो है उसके लिए जगह को रखा है। यहाँ पर थोड़ा सा गोबर की खाद, कुछ बनाना के प्लांट जो मेरे पॉट में थे उसको मैंने यहाँ शिफ्ट कर दिया है। और यहाँ पर मैं बताऊँ, सूखे पत्ते जो लीफ मोल्ड है वो भी तैयार होते रहता है। जब सूखे पत्ते चाहिए होते हैं तो मैं यहीं से कलेक्ट करके भी ले जाती हूँ काफ़ी बार, क्योंकि यहाँ बहुत बड़ी स्पेस है। जो प्लांट एक्स्ट्रा होते हैं मेरे पास, जैसे गुलदाउदी का हुआ, <clears throat> पर्पल हार्ट का प्लांट हुआ, वैंडरिंग जी हुआ, जब सीज़न नहीं रहता है तो मैं उनकी कटिंग ला के यहाँ डाल देती हूँ। हैंगिंग को जो है मैं फ्लावरिंग में यूज़ करती हूँ, फिर वो प्लांट यहाँ सर्वाइव होते रहते हैं। फिर जब विंटर सीज़न चला जाता है तो मैं यहीं से कटिंग ले लेके उनको फिर से उन पॉट्स में ग्रो करती हूँ। तो ये जगह अगर आप बोलेंगे तो ये बस मेरे कटिंग लगाने के लिए ज़्यादातर यूज़ होती है और यहाँ पर मैं मूली वगैरह के सीड डाल देती हूँ। ये जो नादी मैंने स्टार्टिंग में दिखाई थी आपको गोल वाली, यहाँ पर हम गाय की घास रखते हैं बिल्कुल ऑपोजिट साइड में। और <coughs> एक नादी है जो फिर से टूट गई है अभी कुछ दिन पहले, तो उसका मैं वेट कर रही हूँ कि इसको भी मैं कवर करके इसके अंदर कुछ इस बार सब्ज़ी लगाने का मन है इनमें, तो मैं इसमें कुछ सब्जियाँ वगैरह ग्रो करने की कोशिश करूँ। मैंने जो बताया था कि मैं क्यों फ्लावरिंग या fruiting प्लांट्स की हाइट छोटी रखती हूँ, क्योंकि यहाँ पर चार जो है फॉक्स टेल के पाम लगे हैं। और जब हम दूर दूर किसी सेम चीज़ जब बहुत जैसे पास पास लगाते हैं तो ब्यूटी नहीं आती, तो दूर दूर लगाते हैं तो किसी भी चीज़ की ब्यूटी ज़्यादा आती है। उसी तरह से ये फॉक्सटेल पाम जो है बहुत सुंदर लगते हैं। अगर fruiting प्लांट जो है बड़े बड़े होकर बुशी होकर उन फॉक्सटेल पाम के बीच में आएंगे तो उनकी ब्यूटी ख़त्म हो जाएगी, दिखने में अच्छे नहीं लगेंगे। अभी चार दूर दूर जो ये प्लांट है इनकी अलग से कितनी सुंदर शावर एक ब्यूटी आती है। तो हर लेवल का जो प्लांट होता है, जैसे fruiting प्लांट को एक लेवल पे, फॉक्सटेल पाम को एक लेवल पे, इस तरह से रखने की जो है मैंने थोड़ी सी कोशिश की है। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। हैप्पी खेती, बाय।